हेलो गाईस, वेलकम तो क्रिसी कोर्चिट चलेंग तो आज मैं आप लोगों को 8-9 नमबर किसना के लिए धोती बना के दिखाऊंगी और यह जो कूर्ता देख रहे है यह कूर्ता का वीडियो आपको पार्ट 2 में मिल जाएगी और वीडियो का लिक आई बटन और यहां पर मैंने 25 चेन मैंने बना लिया इसके बात क्या करेंगे तीन चेन एक्स्ट्रा लेंगे एक दो तीन चेन लिया लूप लेंगे यही जो तीन चेन मैंने लिया स्कीप कर देंगे और चौथी चेन को उठाएंगे यहां पर डबल क्रोश्या बनाएंगे तो यहां दो डबल क्रोश्या हो गई नेक्स्ट चेन में एक बाद डबल क्रोश्या फिर नेक्स्ट चेन में एक बाद डबल क्रोश्या तो यहां पर जितना सारा चेन दिख रहा है सब के ऊपर एक एक बाद डबल क्रोश्या लास्ट तक बना लिजिए तो देखिए यहां पर सब चेन क उपर एक एक double crochet में ने बना लिया, इसके बाद क्या करेंगे, एक, दो और तीन loop को ऐसे turn करेंगे, loop लेंगे, chain के नीचे just chain छोड़ देंगे, next वाला loop के उपर, एक बार, फिर इसे same loop में, और एक बार, तो दो double crochet हो गई, next में एक बार, फिर next में दो बार, एक ही loop में, दो double crochet बनाएंगे तो देखिए एक बार दो बार एक बार दो बार इसी तरह से round up complete कर लीजिए तो देखिए round की end में पहुच गई हूँ और यहां पर देखिए last में दो बार और यहां पर तीन की chain के ऊपर एक बार double crochet बनाएंगे जैसे कि start में एक double crochet है side में तो last में भी एक double crochet रखेंगे इसके बाद एक दो तीन तीन चेल लेंगे लूप को इस तरह से turn करेंगे चेन के नीचे जो लूप है छोड़ देंगे और next chain में ही double crochet बनाएंगे इस round में कुछ नहीं करना है हर double crochet के ऊपर एक एक बार double crochet बनाते जाना है last तक इस में आप इस round में double crochet नहीं बढ़ाना है ठीक है तो सब double crochet के ऊपर एक एक पर double crochet बनाते हुए round कमपलीट कर लेजिए दिखी राउंड के अन में पहुँच गई हूँ और यह जो साइट में तीन की चेन है इसके उपर एक डबल क्रोश्य बना लेंगे फिर से तीन चेन लेंगे और इस तरह से लूप को टर्न करेंगे चेन के नीचे जो लूप है इसे छोड़ देंगे और नेक्स्ट चेन के उप स्टार्ट हो गया है बाकी राउंड टुटल साथ राउंड हम बना लेंगे प्लेन यहां पर कुछ बढ़ाना नहीं है बस बनाते जाना है डबल क्रोश्य के उपर डबल क्रोश्य ठीक है साथ राउंड बना लीजे बनाके मैं ही दिखाती हूँ तो देखिए मैंने इसके बाद यही पर छोड़ देंगे और दूसरा धागा लेंगे और यहां पर नौट लगाएंगे नौट लगाने के बाद देखिए स्टार्ट में जो यह तीन की चेन है तीन की चेन में इसे क्रोश्य डालेंगे और उलक़ा इसे फसाएंगे यहां पर एक दो दो चेन लेंगे यानि कि हाप डबल क्रोश्य बनाना है तो हाप डबल क्रोश्य के लिए दो चेन लेना है लूप लेंगे निक्ष्ट डबल क्रोश्य के यह जो धागा है साथ में ले लेंगे यहां पर हाप डबल क्रोश्य बनाना है लूप लेंगे निक् निकल देना है तो इसी तरह से आप पूरा राउंड कॉंप्लीट कर लीजिए लास्ट तक तो देखिए यहां पे धागा को काट देंगे एक चेन लेके धागा को काट दिया देखिए यह जो उल है इस तरह से साथ में ले लेंगे तो यह अंदर चले जाएगी और कुछ काटना भी नहीं पड़ेगा और इसके उपर इस तरह से हाप डबल क्रोश्या बना देंगे इसके बाद एक चेन लेके धागा को काट देंगे ठीक है फिर गिरिन कलर धागा ले लेंगे एक और दो दो चेन लेंगे और यह जो उल है शाथ में ले लेंगे देखिए नेक्स्ट चेन में हाप डबल क्रोश्या इस राउंट में भी आपको हाप डबल क्रोश्या ही बनाना है अभी जो बनेगी हाप डबल क्रोश्या बनाना है ठीक है तो इसी तरह से आब round complete कर लेजिए तो देखिए green color complete करके मैं यहाँ पर एक चेन लेग के धागा को काट दिया फिर से start करेंगे purple color इस तरह से note लगाएंगे फिर से दो चेन एक और दो ठीक है next loop उठाएंगे half double crochet बनाएंगे half double crochet और यह घागा को यह उगल को शाथ में ले लेंगे इस round में भी ओ ही करना है बस आपको half double crochet बनाते जाना है और कुछ नहीं करना है हर round में half double crochet बनाते जाना है इस round में आपको कुछ नहीं करना है बस पूर जितना सारा लूप है यहां पे इस तरह से half double crochet बनाते हुए last तक आ जाना है तो देखिए purple कलर यहां पे मैंने धागा को कार दिया, wool को कार दिया फिर यहां से start करेंगे फिर half double crochet बना लेना है तो देखिए इस round में मैंने half double crochet मैंने बना लिया आप भी पूरा round complete कर लिजे तो देखिए मैंने round complete कर लिए और यहां पे धागा को कार दिया तो देखिए इस type का lace जो है हम यहां पे लगा देंगे शुई धागा की मदद से तो थोड़ा सा बाहर रखेंगे और यहां पे इस तरह से seal देंगे ठीक है इसके बाद हम यहां पे seal देंगे पूरा ठीक है यहां पे पूरा यह लगा लेंगे stitch करते हुए यह lace को लगा लेंगे यहां पे लगा के दिखाते हूँ तो गाईज देखिए यहां पे हम खतम कर देंगे और इस तरह से यहां पे थोड़ा सा ज्यादा seal देंगे और extra जो है इस side काट देंगे तो देखिए इस type का मैंने धागा ले लिया धागा लेने के बाद सबसे पहले हम इस तरह से फोल्ट करेंगे फोल्ट करने के बाद देखिए बीच ओ बीच हम इस तरह से उलको फशाएंगे फशाने के बाद ठीक है इसके बाद हम इस तरह से मेडिल में पूरा एक दम ठीक है इसके बाद यहां पर फिर से हम नौट लगाएंगे क्योंकि यहां पर धोती में बांधना होता है तो इस तरह से हम बांध लेंगे ठीक है तो देखिए मैंने यहां पर बांध लिया है आप बनाएंगे डोरी तो देखिए डोरी के लिए मैंने प्लेन चेन बना दिया तो कितना भी छोटा और कितना भी बड़ा आप बना लीजिए आपकी हिसाब से कितना आप लंबा रखना इसके बाद एक पीन ले लेंगे और यहां से एक एक धाका इस तरह से एक डबल क्रोशिया छोड़ेंगे और इस तरह से डोरी को डाल लेंगे यह बहुत जल्दी हो जाता है ऐसे पीन में अगर डोरी डालेंगे तो यह जो धागा है इसे काट देंगे अब देखिए धोती का सेप इस तरह से जवाम किष्णा को पैनाएंगे यह देखिए और यहां पर हम पठका लगा देंगे अभी मैं बता देती हूँ आपको आपका इसे पठका बनाएंगे देखे, अब धोती का से दिखने लगा अब यहाँ पे जैसे ही पठका आएगा तो यह दिखने में बहुत सुंदर लगेगा देखे धोती का जो यह है न यह इस तरह से फुला हुआ रहता है तब धोती का से अच्छा आजाता है और इस टाइब का आब अब इस style से आप बनाएंगे तो बहुत ही आसान है कुछ नहीं है बस एक ही round में आपको बढ़ाना है और कुछ नहीं करना है तो मैं पटका बना के आपको दिखाती हूँ तो यहाँ पर देखिए टोटल 6 double crochet है 2, 4, 5, 6 इसके बाद chain 1 लेने के बाद लूब पो टन करेंगे और just chain के नीचे जो लूब है इसके उपर बनाएंगे एक double crochet तो यहाँ पर एक double crochet हो गई फिर next chain में एक double crochet फिर next chain में एक double crochet फिर next में एक double crochet छे चेन के उपर 6 बारी double crochet बनाना है आपको बस ओही देखना है कि double crochet बढ़ना जाए ठीक है तो इसी तरह से मैं इसी तरह से मैं 5 round complete करके दिखाती हूँ तो देखिए मेरा 5 round हो गई एक दो तीन चार पांच पांच राउंड हो जाने के बाद यहाँ पर मैं एक चेन लेके धागा को कट कर दिया अब क्या करेंगे देखिए जो साइट में चीन है इसमें crochet डालेंगे और उलको इस तरह से फसाएंगे और यहाँ पर तीन चेन बना हो गई तीन हो जाने के बाद अब बनाएंगे होल में एक डबल क्रोश्या एक चेन फिर होल में बनाएंगे और एक डबल क्रोश्या तो देखिए यहाँ पर इस साइट तो तीन डबल क्रोश्या मैंने बना लिया तीन के उपर तीन के उपर तीन मैंने अभी तक छोड़ दि इसके बाद इस साइट जो तीन डबल क्रोशिया है तीन के उपर तीन बार बना लेना है डबल क्रोशिया एक, दो, और ये हो गई तीन, फिर तीन चेल लेंगे, लूप को ऐसे घुमाएंगे और ये जो एक्स्टर धागा है इस अब को काट करतेंगे देखे, साइट में जो डबल क्रोशिया है तीन की चेल मैंने बनाया तो ये कौभार हो गई निक्स डबल क्रोशिया के उपर डबल क्रोशिया फिर निक्स डबल क्रोशिया के उपर डबल क्रोशिया फिर ये जो pattern का double crochet है उसके उपर भी एक बर बना लेंगे देखें यहाँ पर 4 double crochet हो गई इसके बाद बनाएंगे hole में 1 double crochet, 2 chain, और 1 double crochet तो यहाँ पर देखें भी बन गया इसके बाद देखें यहाँ पर 4 double crochet है 1, 2, 3, 4, सब के उपर बना लेंगे चार बार double crochet, चार के उपर 1 एक बार बनाएंगे, 1, 2, 3, और यह हो गई 4, फिर 3 चेन लेंगे, लोप को इस तरह से घुमाएंगे, site में जे double crochet है, यह 3 की चेन में कॉबार हो गया, next double crochet के उपर double crochet बनाएंगे, तो 2, 3, 4 और यह हो गई 5 इसके बाद बनाएंगे होल में एक बाद डबल क्रोशिया दो चेन अब देखें यहाँ पर मैंने 2 चेन लिया और एक चेन लेंगे टोटल 3 चेन लेंगे देखें होल में बनाने के बाद 3 चेन लिया तीन चेन लेने के बाद देखें यह जो लूप दिख रहा है दोनों को उठाएंगे यहाँ पर पी को बना दिया फिर होल में एक बाद डबल क्रोशिया बनाएंगे फिर जैसे हम 5 के उपर डबल क्रोशिया भी बनाएं थे सेम इसी तरह से 5 बाद डबल क्रोशिया इस साइट बना लेंगे वीडियो का स्पीट थोड़ा शो बढ़ा देते नहीं तो ज्यादा लंबा हो जाएगा तो आप लोगों को दिक्कात होगी देखे बना लिया आप एक चेन लेके धागा को कट कर देंगे और यह जो धोती है इस तरह से हम बिचो बिच रखके यहाँ पर सिल लेंगे यह जो राउंड दिख रहा है यहाँ पर इस तरह से रखके सिल लेंगे तो कैसे सिल लेंगे मैं आपको दिखा देती हूँ सबसे पह अच्छी आएगी तो देखिए धोती बनके रेडी है और यहाँ पे थोड़ा सा स्टोन लगा के डेकोरेट कर लेंगे ठीक है तो देखिए मैंने यहाँ पे स्टोन देके डेकोरेट कर लिया और कोमोर में भी यह मैंने लेस लगा लिया यह अप्सिनल है अगर आप चाहू तो लगा सकते हो कोई बात ने बहुत ही अच्छा लगेगा किसना जी जब पहनेंगे बहुत सुन्दर लगेगा बहुत चादा सुन्दर लगेगा पहनने के बाद वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक किजे शेयर किजे और मेरा चलेन को सब्सक्राइब करना मत बूलिए